Jharokha channel में मैं राजेंद्र चंद्रकांत राय आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। हमने UPSC, NET, राज्यों की सिविल परीक्षाओं और विभिन्न विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रमों को ध्यान में रखते हुए वीडियो बनाए हैं। इस बार हम आपके लिए कवि Suryakant Tripathi Nirala की विख्यात कविता Ram Ki Shakti pooja लेकर हाजिर हुए हैं। हम इसके बारे में आपको पहले कुछ जानकारियाँ देंगे और उसके बाद में कविता की व्याख्या करेंगे। व्याख्या के साथ हमने संदर्भ, प्रसंग, शब्दार्थ तथा काव्य सौंदर्य को भी प्रस्तुत किया है ताकि कविता अपनी संपूर्णता में आपके सामने खुल सके। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं Ram Ki Shakti pooja कविता की पृष्ठभूमि के बारे में। बंगाल में काली पूजा की सर्वोत्कृष्टता मानी जाती है, इसीलिए वहाँ पर श्री राम के द्वारा रावण पर विजय पाने के उपलक्ष्य में काली पूजा होती है। इसमें शक्ति पूजा का मिथ भी जुड़ा हुआ है। निराला ने अपनी कविता Ram Ki Shakti pooja के लिए वहीं से प्रेरणा ग्रहण की है। हिंदी साहित्य में ही नहीं बल्कि संपूर्ण भारतीय साहित्य में भी Ram Ki Shakti pooja कविता Suryakant Tripathi Nirala की एक अमूल्य धरोहर कविता मानी जाती है। निराला जी ने इस कविता की रचना को 23 अक्टूबर 1936 को पूर्ण किया था। 26 अक्टूबर 1936 को इलाहाबाद के समाचार पत्र भारत में वह प्रकाशित हुई थी। श्री राम से संबंधित आख्यानों में श्री राम को कहीं पर भी राम रावण युद्ध के दौरान पराजय की संभावना से उद्विग्न होता हुआ नहीं दर्शाया गया है। रामचरितमानस में तो तुलसीदास जी ने उन्हें अपनी विजय के लिए इतना आश्वस्त निरूपित किया है कि वे सुग्रीव से ऐसा कहकर उसको प्रकट करते हैं, जगमही सखा निसाचर जेते लक्ष्मण हनहि निमिष महते थे। यानी है मित्र, इस संसार में जितने भी राक्षस हैं, लक्ष्मण उन्हें पल भर में मार सकते हैं। युद्ध में रावण का सिर कट जाने पर उसका पुनः उत्पन्न हो जाना श्री राम को चिंतित तो करता है, परंतु उन्हें जरा सा भी भयभीत नहीं करता। लक्ष्मण को शक्ति लगने पर श्री राम चिंतित भी होते हैं और शोकाकुल भी, पर भयभीत तब भी नहीं होते। दूसरी ओर निराला जी की इस कविता में न केवल श्री राम को ही पराजय के भय से शंकित और आक्रांत दर्शाया गया है, बल्कि उनकी सेना के योद्धाओं को भी घबराया हुआ दर्शाया गया है। उस दिन संध्या काल में जब युद्ध स्थगित हो जाता है, तब रावण के शिविर में उत्साह और श्री राम के शिविर में खिन्नता का वातावरण रचा गया है। Ram Ki Shakti pooja में एक नए छंद का प्रयोग किया गया है। नया छंद होने के कारण ही उस छंद को शक्ति पूजा छंद का नाम दिया गया है। अब हम कविता का परिप्रेक्ष्य जान लेते हैं। श्री राम के चरित्र वाले चिर परिचित कथानक पर आधारित कविता होने के कारण कविता का शिल्प और भाषा विन्यास दोनों ही जटिल है, पर पाठक आसानी से इसके मूल भाव तक पहुँच जाते हैं।
इस कविता पर बंगला भाषा में कृत्तिवास द्वारा रचित रामायण का प्रभाव तो दिखाई पड़ता है, परंतु निराला की मौलिक कल्पना ही प्रधान रूप से साकार हुई है। उन्होंने धर्म और अधर्म के शाश्वत संघर्ष के चित्रण को समकालीन परिस्थितियों से जोड़कर एक नया संदर्भ भी अपनी कविता को प्रदान कर दिया है। प्रस्तुत कविता में रावण जैसे खल चरित्र के पक्ष में स्वयं शक्ति को खड़ा हुआ देखकर श्री राम विस्मित होने के साथ साथ दुखी भी होते हैं। 1936 का समय भारतीय स्वतंत्रता के संघर्ष का चरमोत्कर्ष वाला समय था। 1935 में ही एबिसीनिया पर इटली ने हमला कर दिया था। भारत में नागरिक स्वतंत्रता पूरी तरह से समाप्त कर दी गई थी। गवर्नर जनरल के विशेषाधिकार से स्वीकृत लॉ अमेंडमेंट कानून आ गया था। लगभग 500 समाचार पत्रों से जमानतें मांगी गई थीं। 350 अखबार बंद हो गए थे। किताबें जब्त हो रही थी। राजबंदियों का दमन हो रहा था। प्रजा समितियों और किसान कमेटियों पर पाबंदियाँ लगा दी गई थी। ऐसे में निराला जी ने अपनी कविता Ram Ki Shakti pooja को समकालीनता से जोड़ा। उन्होंने वाल्मीकि और तुलसीदास के अजेय श्री राम को संतप्त दशा में प्रस्तुत करने और फिर दुर्गा देवी की आराधना करके उन्हें अपने पक्ष में करके युद्ध को जीतने का मिथक रचा है। किसी भी मौलिक कवि का यह कवि कर्म होता है। वह प्रचलित आख्यान में अपनी कल्पना को जोड़कर उसे एक नया अर्थ प्रदान करता है। कविता में श्री राम जब देखते हैं कि आसुरी शक्तियों के साथ स्वयं शक्ति का संबल है, तब सत्य और न्याय की विजय कैसे होगी? विकल्प के तौर पर श्री राम शक्ति रूपा दुर्गा का पूजा अनुष्ठान 108 कमल पुष्पों से करते हैं। जब एक पुष्प के कम पड़ जाने पर वे अपनी एक आँख ही अर्पित करने को उद्यत हो जाते हैं, तब देवी दुर्गा प्रकट होकर उन्हें विजय का वरदान देती है। इस तरह साधारण राम को निराला ने पहले साधारण भूमिका में भी प्रस्तुत किया और शक्ति की सहायता से उन्हें असाधारण बनाकर भी प्रस्तुत किया। यह एक फैंटेसी भी है और श्री राम के चरित्र की पुनर्रचना भी है। साधारण मनुष्यों में असाधारणता के बीज बोने का सत्कार्य भी है। इसी तत्व ने इस कविता को कालजयी बना दिया है। यहाँ निराला जी की कविता कुकरमुत्ता का स्मरण कर लेना उपयुक्त होगा। वह साधारण से कुकुरमुत्ता के असाधारण हो जाने की कविता है। Ram Ki Shakti pooja असाधारण के साधारण और फिर से असाधारणता को प्राप्त कर लेने की कविता है। निराला ने इस कविता में सीता जी की मुक्ति को प्रधानता प्रदान की है, जबकि वाल्मीकि और तुलसीदास जी ने रावण को पराजित करने के पीछे केवल कुल कलंक को मिटाने का ध्येय ही प्रमुख रूप से दर्शाया है। तरह राम रावण युद्ध झूठे कुल गौरव का युद्ध न बनकर स्त्री मुक्ति का युद्ध बन जाता है। इसीलिए निराला दुर्गा पूजा का दृश्य भी रचते हैं।
अब इस कविता के कथा प्रसंग दूसरा आयाम है।
यह स्त्री की महत्ता प्रसंग को भी जान लेते हैं। राम रावण के युद्ध का समय है। रणभूमि का दृश्य है। सूर्यास्त हो गया है। युद्ध सूर्यास्त होते ही बंद कर दिए जाते हैं। जिस दिन का निराला जी ने अपनी कविता Ram Ki Shakti pooja में चित्रण किया है, उस दिन रावण ने राम की सेना के विजय के प्रति सुनिश्चित विश्वास को भंग कर दिया था।
श्री राम का पराक्रम उस दिन निष्फल रहा था। हनुमान के अलावा शेष सभी योद्धा घायल होकर मूर्छित पड़े हुए हैं। युद्ध समाप्त होने पर दोनों ही पक्ष संध्या काल में अपने अपने शिविरों में लौट गए हैं। श्री राम थके हुए दिखाई पड़ रहे हैं। उनकी सेना में भी उदासी और दुख छाया हुआ है। श्री राम को स्वयं पर संदेह होने लगता है कि वे अपनी पत्नी सीता का उद्धार कर भी सकेंगे अथवा नहीं। इसी समय उन्हें उस दिन की स्मृति घेर लेती है, जब पहली बार जनक वाटिका में उन्होंने सीता को देखा था। उस प्रथम मिलन का आवेग राम की आंतरिक सोच और मनोदशा को परिवर्तित कर देता है। श्री राम स्मरण करते हैं कि उन्होंने रावण पर उत्तम कोटि के जितने भी बाण चलाए थे, उन सभी को शक्ति ने विफल कर दिया था। ऐसे में रावण ने उनकी दीनता का तिरस्कार भी किया था। उसने अट्टहास करके श्री राम के हृदय पर चोट भी पहुंचाई थी। श्री राम उस दिन हुई अपनी पराजय से व्यथित हैं। उनके नेत्र सजल हैं। अजयता का भाव करुणा में डूबा हुआ है। हनुमान राम की इस दशा की दुखद त्रासदी का अनुभव करते हैं और विचलित हो जाते हैं। वे छलांग लगाकर गगन में जा पहुँचते हैं और शिव के निवास स्थल अर्थात महाकाश को ही अपनी बाहों में समेट लेने को आतुर हो जाते हैं। तब प्रलय की आशंकाएँ प्रकट होने लगती हैं। यहाँ पर निराला जी ने प्रकृति के ही तहस नहस होने का मार्मिक चित्रण किया है। ऐसे विकट समय में शिवजी की प्रेरणा से स्वयं शक्ति हनुमान की माता अंजना जी का स्वरूप धारण करके हनुमान के सामने प्रकट होती हैं और उनकी भर्त्सना करती हैं। उन्हें शुभ अशुभ का ज्ञान कराती हैं। वे उन्हें आवेश में आने की बजाय धीरज के साथ किए जाने वाले उचित कर्म का पथ दिखलाती हैं। माता के वचनों से ही हनुमान को अपने कर्म की प्रतीति होती है। वे लज्जित होकर पुनः राम के पास लौट आते हैं। यहाँ शिविर में भालूराज जामवंत श्री राम को समझाते हैं कि शक्ति की मौलिक कल्पना करने से ही रावण का वध संभव होगा। आप शक्ति की आराधना कीजिए, तब तक लक्ष्मण जी के नेतृत्व में युद्ध जारी रहेगा। श्री राम ऐसा ही करते हैं। वे हनुमान को 108 इंदीवर यानी कमल पुष्प लाने के लिए भेजते हैं। पुष्पों के आ जाने पर श्री राम शक्ति पूजा में लीन हो जाते हैं। सात दिनों तक इंदीवर अर्पण चलता रहता है। आठवें दिन जब अंतिम इंदीवर के अर्पण का समय आता है तो शक्ति आकर उसे चुपके से उठा ले जाती है। उस इंदीवर के अभाव में श्री राम की पूजा अधूरी रह जाती है। अब क्या किया जाए, पूजा कैसे पूर्ण हो? ऐसे प्रश्न श्री राम के मन में उत्पन्न होते हैं। तभी उन्हें याद आता है कि बचपन में माता कौशल्या जी उन्हें राजीव लोचन कहा करती थी, यानी कमल जैसे नयनों वाले श्री राम। वे सोचते हैं कि जब उनके नयन ही कमल है तो उन्हें किसी अन्य कमल की क्या आवश्यकता है। वे अपनी एक आँख ही निकाल कर अर्पण करने के लिए तत्पर हो जाते हैं कि तभी स्वयं दुर्गा प्रकट होती हैं और उन्हें ऐसा करने से रोककर रावण पर विजय पाने का आशीर्वाद देती हैं। इस प्रकार शक्ति रूपा दुर्गा से बल प्राप्त कर श्री राम युद्ध के एक नए नायक बनकर रावण के वध के लिए सन्नद्ध हो जाते हैं। चलिए अब कविता की व्याख्या शुरू करते हैं। पद क्रमांक एक।
रवि हुआ अस्त, ज्योति के पत्र पर लिखा अमर। रह गया राम रावण का अपराजेय समर। आज का तीक्ष्ण शर विधृत क्षिप्र कर वेग प्रखर। शतशील संवरणशील नील नभ गर्जित स्वर। प्रतिपल परिवर्तित व्यूह भेद कौशल समूह। राक्षस विरुद्ध प्रत्यूह क्रुद्ध कपि विषम हो विच्छुरित वाहन राजीव नयन हत लक्ष्य बाण। लोहित लोचन रावण मद मोचन महीयान। राघव लाघव रावण वारण गत युग्म प्रहर। उद्धत लंका पतिमर्दित कपिदल बल विस्तर। अनिमेष राम विश्वजिद दिव्य शरभंग भाव। विद्धांग बद्ध कोदंड मुष्टि खर रुधिर श्राव। रावण प्रहार दुर्बार विकल वानर दल बल। मूर्छित सुग्रीवांगद भीषण गवाक्ष गए नल। वारित सौमित्र भल्लपति अगणित मल्ल रोध। गर्जित प्रलयाब्धि क्षुब्ध हनुमत केवल प्रबोध। उदगीरित वाहन भीम पर्वत कपि चतुः प्रहर। जानकी भीरु उर आशा भर रावण संवर।
अब कविता में आए कठिन शब्दों के शब्दार्थ जान लीजिए। ज्योति के पत्र पर याने दिन के हृदय पर, शरविधृत याने प्रखर बाण, क्षिप्रकर याने तीव्रगामी, शतशील संवरणशील याने सैकड़ों भालों को भी रोकने में समर्थ, राक्षस विरुद्ध प्रत्युक्रुद्ध याने राक्षसों की व्यूह रचना को भंग कर आक्रमण करना, विच्छुरित याने विकीर्ण, मदमोचन याने उन्माद को नष्ट करने वाला, महियान याने श्रेष्ठ, राघव लाघव याने राम की कुशलता, लघुता, वारण याने अवरोधन, हाथी, अनिमेष याने अपलक, विश्वजित दिव्य शर याने संसार को जीतने वाला तीर, विधान याने आहत, घायल, बद्ध कुदंड मुष्टि याने धनुष पर कसी हुई मुट्ठी, खर रुधिर स्राव याने तेजी से बहने वाला रक्त, दुर्वार याने अप्रतिरोध्य, प्रलयाब्धि याने याने प्रलय का सागर, चेतना शुद्ध याने क्रोधमय, उद्गिरित याने उगलती निगलती हुई, भीम याने भयानक, संवर याने युद्ध। अब कवितांश का संदर्भ जान लीजिए। ये कवितांश Suryakant Tripathi Nirala जी के कविता संग्रह राग विराग में संकलित लंबी कविता Ram Ki Shakti pooja से अवतरित है।
और इसका प्रसंग इस तरह लिखा जाएगा, राम रावण के बीच चलने वाले युद्ध का वह दिन, जिस दिन श्री राम को पराजय जैसी स्थितियों का सामना करना पड़ा था। इसके बाद हम करते हैं कविता के पहले पद की व्याख्या। युद्ध क्षेत्र में संध्याकाल हो गया। दिन के हृदय में आज के युद्ध की कथा अंकित हो गई। युद्ध किसी निर्णय तक नहीं पहुँचा। आज भी रावण को पराजित नहीं किया जा सका। दोनों ही पक्षों के वीरों ने अपनी पूरी शक्ति से तीक्ष्णतम बाणों के प्रहार किए। वे ऐसे वहर हैं जो सैकड़ों भालों के प्रहार को भी रोकने में सक्षम है। उनकी गर्जनाओं से सारा आसमान ही गूंज रहा था। प्रत्येक क्षण व्यूह रचना बदल रही थी। विपक्षियों के घेरे को काट डालने का उनमें अद्भुत कौशल था। युद्धोन्मत्त वानर अपने शत्रुओं का मनोबल तोड़ने के लिए भीषण गर्जनाएँ कर रहे थे। कमल पुष्प की पंखुड़ी जैसे नेत्रों वाले श्री राम ने जब अपने पक्ष के योद्धाओं के बाणों को अलक्ष्य किया जाता हुआ देखा तो वे क्रोध में आ गए। उधर रावण की क्रोधपूर्ण आँखों से भी आग सी निकलने लगी, अहंकार टपकने लगा। श्री राम अत्यंत कुशलता के साथ आक्रमण कर रहे थे, परंतु रावण हर बार उन्हें विफल बना देता था। इस तरह दो प्रहरों का समय बीत गया। युद्ध में पागल सा हो रहा रावण वानर सेना का विनाश किए जा रहा था। राम के वे बाण जो समूचे संसार का विनाश कर सकते थे, जब उन्होंने उन्हें ही लक्ष्यविहीन होते पाया तो वे हतप्रभ रह गए। श्री राम की देह तीरों से बिंध गई थी, पर धनुष पर उनकी मुट्ठी दृढ़ता के साथ जीम हुई थी। शरीर से रक्त की धाराएँ बह रही थी। रावण के निरंतर प्रहारों के कारण वानर सेना व्याकुल हुई जा रही थी। सुग्रीव, अंगद, गवाक्ष, नल नील जैसे योद्धा मूर्छित अवसर में रणभूमि में पड़े हुए थे। लक्ष्मण और जामवंत जैसे वीरों के प्रहारों को भी रावण बीच में ही रोक देता था। मारो काटो का कोलाहल मचा हुआ था। मात्र हनुमान ही ऐसे एकमात्र योद्धा थे जिनकी चेतना पर आघात न हुआ था। हनुमान की आँखों से क्रोध की लपटें निकल रही थी। वे चार प्रहर तक रावण से युद्ध करते रहे। इस प्रकार अपनी पत्नी के प्रति भय का अनुभव करने वाले श्री राम के लिए वही आशा का केंद्र बने हुए थे। हम पहले पद के पद सौंदर्य को जानेंगे। एक ज्योति के पत्र और राजीव लोचन में रूपक अलंकार है। दो उद्गीरित वाणी में उत्प्रेक्षा अलंकार है। तीन पूरे छंद में अनुप्रास और पद मैत्री अलंकार है। चार राघव लाघव में सभन पद यमक अलंकार है। पाँच लाक्षणिक शैली भाषा का नवीन प्रयोग है। छह सामासिक शब्दावली का प्रयोग। सात युद्ध का सजीव वर्णन, चित्रात्मकता। आठ ओज गुण, वीर, रौद्र और भयानक रस। नौ नए छंद, शक्ति छंद का प्रयोग।
लौटे युग दल राक्षस पदतल पृथ्वी टलमल। बिंध महोल्लास से बार बार आकाश विकल। वानर वाहिनी खिन्न, लख निज पथ चरण चिन्ह। चल रही शिविर की ओर स्थविर दल ज्यों विभिन्न।
प्रशमित है वातावरण नमित मुख सांध कमल, लक्ष्मण चिंता पल पीछे वानर वीर सकल। रघुनायक आगे अवनि पर नवनीत चरण, श्लथ धन गुण है कटिबंध स्रस्त तुणीर धरण। दृढ़ जटा मुकुट हो विपर्यस्त प्रतिलट से खुल, फैला पृष्ठ पर बाहुओं पर वक्ष पर विपुल। उतरा जो दुर्गम पर्वत पर नई संध्यांधकार, चमकती दूर ताराएँ ज्यों हो कहीं पार।
शब्दार्थ, बिंद यानी गुंद कर, तलमल यानी कंपित, स्थविर दल यानी बौद्ध सन्यासियों का दल, प्रशमित यानी शांत, धनु गुण यानी धनुष की डोर, सस्त्र यानी खिसका हुआ, तूड़ीर यानी तरकस, विपर्यस्त यानी बिखरा हुआ, नैशांधकार यानी रात का अंधेरा, संदर्भ पूर्वानुसार, प्रसंग संध्या हो जाने पर सेनाओं का शिविर गमन। व्याख्या, उस दिन का युद्ध स्थगित हो जाने के बाद दोनों पक्षों की सेनाएँ अपने अपने शिविरों की ओर लौट पड़ी। राक्षसगण अपने पैरों की धमक से धरती को कंपाते हुए चल रहे थे। उनमें अपार आनंद छाया हुआ था। उनके कोलाहल से आकाश तक व्याकुल हो रहा था, परंतु श्रीराम की वानर सेना दुखी और उदास थी। वह अपने सेनानायक श्रीराम के पैरों के निशानों की तरफ देखते हुए किसी दीन और असहाय बौद्ध भिक्षुओं के दल की भांति धीमे कदमों से चल रही थी। संपूर्ण वातावरण शांत था। संध्याकाल में बंद हो जाने वाले कमल की भांति मुख लिए हुए चिंतित लक्ष्मण श्रीराम के पीछे चल रहे थे। उनके पीछे वानर वीर चल रहे थे। सबसे आगे श्रीराम थे। उनके पैर माखन जैसी कोमलता के साथ धरती का स्पर्श कर रहे थे। उनके धनुष की डोर ढीली पड़ चुकी थी। तरकस बांधने वाला कमरबंद भी ढीला पड़ चुका था। जटाओं का मुकुट अस्त व्यस्त हो गया था। श्रीराम के बालों की लटें खुलकर उनकी पीठ और भुजाओं पर फैल गई थी। यहाँ तक कि विशाल वक्षस्थल पर भी वे फैली हुई थी। ऐसा प्रतीत होता था जैसे कि किसी दुर्गम पहाड़ पर रात्रि का अंधकार छा गया हो। श्रीराम की उदास आंखें इस तरह दीप्त हो रही थी जैसे पहाड़ के पीछे तारे टिमटिमा रहे हों। अब जानेंगे पद सुषमा वन पुनरुक्ति प्रकाश, मानवीकरण, अनुप्रास, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार, टू लाक्षणिक शैली, चित्रात्मकता, बिंब विधान, थ्री छायावादी मूर्त विधान, फोर ओज गुण, माधुर्य और प्रसाद गुण, विशेष, विजेता और विजयहीन सेनाओं की भावनाओं तथा आंगिक लक्षणों की तुलनात्मक प्रस्तुति। पद क्रम तीन।
आए सब शिविर सानु पर पर्वत के मंथर। सुग्रीव, विभीषण, जाम्बवान, आदिक वानर। सेनापति दल विशेष के अंगद हनुमान। नल नील गवाक्ष प्रात के रण का समाधान करने के लिए फिर वानर दल आश्रय स्थल। बैठे रघुकुल मणि श्वेत शिला पर निर्मल जल ले आए कर पद छालनार्थ पटु हनुमान। अन्य वीर सरके गए तीर संध्या विधान। वंदना ईश की करने को लौटे सत्वर, सब घेर राम को बैठे आज्ञा को तत्पर। पीछे लक्ष्मण, सामने विभीषण, भल्ल धीर सुग्रीव, प्रांत पर पाद पद्म के महावीर, यूथपति अन्य जो यथा स्थान हो निर्निमेष, देखते राम का जित सरोज मुख श्याम देश।
अब इस पद के कठिन शब्दों के शब्दार्थ जान लीजिए। सानु यानी चोटी, फेर यानी पहुंचाकर, शालनाथ यानी धोने हेतु, तीर यानी किनारा, सत्वर यानी शीघ्र, जित सरोज मुख श्याम देश यानी मुख की श्यामलता के आगे नीलकमल भी फीका। संदर्भ पूर्वानुसार। प्रसंग राम और उनकी सेना का शिविर में पहुँच जाने के बाद का विवरण। व्याख्या श्री राम, लक्ष्मण, हनुमान सहित सभी योद्धा पर्वत शिखर पर स्थित अपने शिविर में लौट आए। अंगद, हनुमान, नल, नील, गवाक्ष आदि की सेनाओं को विश्राम हेतु उनके शिविरों में भेज दिया गया। सभी प्रमुख सेनापति युद्ध की मंत्रणा हेतु श्री राम के पास आ पहुँचे। रघुकुल शिरोमणि पत्थर की एक सफेद शिला पर बैठे हुए हैं। जब ही बुद्धिमान हनुमान हाथ पैर धोने के लिए स्वच्छ और शीतल जल लेकर आ पहुँचे। अन्य वीर योद्धा गण संध्या पूजन के लिए सरोवर के तट पर जाकर शीघ्र ही वहाँ से लौटकर भी आ गए। वे सब श्री राम को घेर कर बैठ गए तथा आज्ञा की प्रतीक्षा करने लगे। श्री राम के ठीक पीछे लक्ष्मण थे, सामने की ओर विभीषण, जामवंत और सुग्रीव थे। श्री राम के चरणों के पास हनुमान विराजमान थे। अन्य सेनापति भी यथोचित स्थानों पर बैठ गए। वे सब के सब श्री राम के मुख को ही निहार रहे थे, जो उस समय इतना श्यामल हो गया था कि उसके सामने नीलकमल तक फीका पड़ रहा था। अब इस पद का पद सौष्ठव देखते हैं। वन रूपक अलंकार, टू लाक्षणिक शैली, चित्रात्मकता, बिंब विधान, थ्री नाटक की तरह दृश्य विधान, फोर ओज गुण, माधुर्य और प्रसाद गुण, फाइव करुण और शांत रस, सिक्स माधुर्य और प्रसाद गुण, सेवन तत्सम सामासिक शैली, विशेष युद्ध शिविर का यथार्थ चित्रण। पद क्रमांक चार।
ऐसे क्षण अंधकार घन में जैसे विद्युत, जागी पृथ्वी तनया कुमारिका छवि अच्युत। देखते हुए निष्पलक याद आया उपवन विदेह का, प्रथम स्नेह का लतांतराल मिलन, नैनों का नैनों से गोपन प्रिय संभाषण, पलकों का नव पलकों पर प्रथमोत्थान पतन, कांपते हुए किसलय झरते पराग समुदय, गाते खग नव जीवन परिचय तरु मलय वलय, ज्योतिः प्रपात स्वर्गीय ज्ञात छवि प्रथम स्वीय, जानकी नयन कमनीय प्रथम कंपन तुरीय।
शब्दार्थ, अमानिशा यानी अमावस्या की रात, घन यानी गहरा, पवन चार यानी हवा का संचरण, अप्रतिहत यानी लगातार, स्थिर यानी शांत, रिपु दम्य श्रांत यानी शत्रु द्वारा दमित होने से थका हुआ, अयुत लक्ष यानी दस हजार लाख, दुराक्रांत यानी दुर्दमनीय, संदर्भ पूर्वानुसार। प्रसंग मंत्रणा के समय की रात्रि और राम के अंतर्द्वंद्व चित्रण। व्याख्या, अमावस्या की काली अंधेरी रात है। इतनी काली की दिशाओं का भी ज्ञान नहीं हो पा रहा है। वायु शांत है, सन्नाटा छाया है, पृष्ठ भाग में समुद्र की गर्जना हो रही है, पर्वत किसी तपस्वी सा शांत है, मशालें जल रही हैं। स्वभाव से शांत श्री राम को पराजय की चिंता विचलित कर रही है। रावण की विजय का भय बार बार जाग उठता है। राम का हृदय जो कभी विषम से भी विषम परिस्थितियों में भी विचलित नहीं हुआ, जो हजारों लाखों शत्रुओं के आगे भी अदम्य बना रहा, वही यह सोचकर व्याकुल हो रहा है कि कल युद्ध कैसे करेगा। मन बार बार लड़ने को तत्पर हो रहा है और बार बार लड़ने में असमर्थता का अनुभव भी कर रहा है। पद सौंदर्य, वन मानवीकरण, उपमा और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। टू प्रकृति का आलंबन रूप में चित्रण। थ्री करुण व भयानक रस। फोर माधुर्य गुण। फाइव तत्सम सामासिक शैली, विशेष युद्ध शिविर का यथार्थ चित्रण। पद क्रमांक पांच।
है अमानुषा उगलता गगन घन अंधकार, खो रहा दिशा का ज्ञान, स्तब्ध है पवन चार, अप्रतिहत गरज रहा पीछे अंबुध विशाल, भूधर ज्यों ध्यान मग्न केवल जलती मशाल, स्थिर राघवेंद्र को हिला रहा फिर फिर संशय, रह रह उठता जग जीवन में रावण जय भय।
जो नहीं हुआ आज तक हृदय रिपुदम्य श्रांत, एक भी अयुत लक्ष्य में रहा जो दुराक्रांत। कल लड़ने को हो रहा विकल, वह बार बार असमर्थ मानता मन उद्यत हो हार हार।
शब्दार्थ अच्युत यानी श्री राम, लतांतराल यानी लताओं के बीच में, समुदय यानी प्रसन्नता, मलय वलय यानी चंदन वृक्षों का कुछ, स्वीय यानी अपनी, तुरीय यानी समाधि अवस्था, संदर्भ पूर्वानुसार, प्रसंग निराशा के बीच श्री राम को सीता के साथ प्रथम मिलन का स्मरण हो रहा है। व्याख्या, युद्ध में विजयहीनता से उपजी निराशा के दौरान श्री राम को राजकुमारी सीता का स्मरण उसी तरह हुआ जैसे काले बादलों में बिजली चमक जाती है। राजा की जनक वाटिका का वह दृश्य भी याद आता है जहां वे जानकी को अपलक निहारते रह गए थे। वहीं पर लताओं के झुरमुट में उनके नेत्रों का मिलन हुआ था और परस्पर प्रेम का आदान प्रदान भी। वहीं पर पलके प्रेम भरी नई पलकों पर झपकी और उठी थी। पत्ते डोल रहे थे, परागकण आनंद मग्न होकर झर रहे थे। प्रातःकाल का सूर्य स्वर्ण प्रपात की तरह प्रतीत हो रहा था। सीता की आंखों में इस प्रथम मिलन ने पुलक भर दी थी जो उन्हें समाधि अवस्था में ले गई थी। अब हम पद सौंदर्य जानेंगे। वन उपमा अलंकार, अनुप्रास और मानवीकरण अलंकार, टू विभावना अलंकार, नैनों का नैनों से गोपन प्रिय संभाषण, थ्री तत्सम समासिक शैली, फोर विप्रलंब श्रृंगार रस, फाइव प्रकृति का आलंबन रूप में चित्रण, सिक्स माधुर्य गुण। विशेष निराशा और युद्ध क्षणों में प्रथम मिलन की स्मृति का मनोविज्ञान, युद्ध शिविर का यथार्थ चित्रण।